अच्छा मेरा एक काम करेंगे यह मेरा पर्सनल काम है करेंगे जड़ा हाथ दुपर करके बताईए करेंगे करेंगे आई महालश्वीच्या आई अम्बावाईच्या चरणी त्रिवार वंधन करतो तमाम कोलापूर कराना माजा नवस्कार ये धर्ती चत्रपती सिवाजी महराज भर्मबीर संभाजी महराज और चत्रपती सहुजु महराज के आदर्शों की धर्ती है मैं इन सभी महापुरुषों के चरणों में प्रणाम करता हूँ साथियों आप सब जानते हैं मैं काशी का सांसद हूँ और आज करवीर काशी आया हूँ यह मेरा सवभाग्य है साथियों हमारे कोलापुर महरास्त का फुटबॉल हब कहां जाता है फुटबॉल यहां के युवाओं में बहुत पॉपुलर है और आपको अगर फुटबॉल की भाशा में मैं बताऊं राम मंदिल को बनने से रोकने वाली कॉंग्रेस ने उसका भी बहिश्कार किया और यह कॉंग्रेस कितनी अध़फ़तन में गई है यह राम मंदिल की जो ट्रस्टी है न यह अच्छे लोग है तो कॉंग्रेस के सारे पाप माप कर दिये और घर जाकर की निमंत्रन दिये अगने बे चलो जो हो गया हो गया आओ उन्होंने उस निमंत्रन को ठुकरा दिया क्या कोई कभी प्रभुराम के दरबार में जाने का निमंत्रन ठुकरा सकता है क्या ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं क्या अरे कॉंग्रेज वाले जरा आइने में चहरा देखो वो आयोध्या के अंसारी आयोध्या का वो अंसारी परिवार जो जिन्दगी भर राम मंदिर के बिरुद्ध अदालत में केस लड़ता रहा उसके पिता जी भी लड़ते रहे वो भी गुजर गए वो भी लड़ता रहा लेकिन जब नायाले ने कहा कि भर यह राम मंदिर है तो वो अंसारी खूद प्रभु राम के प्राण पतिष्ठा के कारकम में आकर के वहां मौझूद रहे जितनी की पर लड़ाई लड़े लेकिन फिर राम के शरण आये और यह राम का निमंत्र ठुकरा दिया जो राम को ठुकराएगा उसको आप क्या करोगे हैं आप क्या करोगे हैं आप क्या करोगे हैं जो डियम के पार्टी वो उनकी खासम खास वो कह रही है सनातन को गालिया देने पर बुतारू हैं कहते हैं यह सनातन तो डेंगू है मेलेरिया है और जो लोग सनातन के विनास की बात करते हैं उन्हें इंडिया गाड़ी के लोग महराश्ट्र बुला कर उनका संबान करते हैं यह द्रश्य देखकर के मुझे तो सोचता हूँ बारा साथ के पर कितनी बीती होगी बारा साथ ठाकरे के मन पर कितनी चोट पहुची होगी ऐसे लोग है यह इतना ही नहीं इंडिया गाड़ी वोटमेंग की राजनीती में इतना गीर गया है कि स्रिवाजी महराश्टी धर्ती पर यह आवरंग जेब को मानने वालों से जाकर के मिल गए है नकली सिर्शेना इन सब एजन्डों में इन लोगों के साथ कंदे से कंधा मिला कर चल रही है आज बारा साथ ठाकरे होते तो इनकी यह हरकते बहुत दुखी करते और आज भी उनकी आत्मा जहां भी होगी सबसे ज़्यादा दुखी उनके इन कारणामों से होती होगी है साथियों तुष्टी करण और वोट बेंक की राजनित्य करने वालों की नजर अब लोगों की कमाई और दलित पिश्णों के आरक्षन पर पहुँच गई है कॉंग्रेस के शहजादे उन्होंने गोशना की है कि वो आपकी संपत्ति की महिलाओं के गहने और सोने चांदी की जाज करवाएंगे आपकी कमाई को कॉंग्रेस उन लोगों में बाटेगी जिनका ये देश पर पहला हक है सा बताते हैं तुष्टी करण के लिए कॉंग्रेस किसी भी हद तक गिर सकती है साथियों कॉंग्रेस ने एक और ऐसी गोस्रा की है जो महाराश्य से के हरमाद मतदाता को जानना जरूरी है कॉंग्रेस ने अलान किया है कि आप जीवन भर जो कमाएंगे अपनों बच्चों के लिए जो कुछ भी जोड़ते रहेंगे वो पूरा का पूरा आपके संतानों को नहीं मिलेगा आज आपके बाद गाड़ी है तो आप अपने बेटे को दे सकते हैं कर हैं दे सकते हैं खेत हैं दे सकते हैं यह कॉंग्रेस के सहाजादे फॉर्मूला लाए हैं आपके न रहने के बाद आपकी पैत्रुक कमाई में से आदा हिस्सा कॉंग्रेस इन हैरियेटन टैस्ट लगा कर बसूल करना चाहती है क्या आप अपनी महनत करके जो कमाई की है पाई पाई बचाई है बच्चों के लिए क्या उससे आप लूटने देंगे क्या यह कॉंग्रेस की सरकार जो सपने देखती हैं उसको पूरा होने देंगे क्या साथियों महाराष्ट बाबासाब आंबेड कर छत्रपती साहुजे महाराज जोतिवा फुले की धर्ती है महाराष्ट की यह धर्ती सामाजिक न्याय का प्रतीख है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी ने सामाजिक न्याय की हत्या करने के भी ठान ली है हमेशा बाबासाब का अपमान करने वाली कॉंग्रेस अब दलीतों पुछणों को आरक्षण पर डाका ना लेकि तैरी में है कॉंग्रेस महाराष्ट समेट पुरे देश में आरक्षण का अपना करनाट का मोडल लागू करना चाहती है और यह करनाट का मोडल क्या है इस देश के दलीतों ने आदिवासियों ने पिछडों ने सबने समझने जैसा है जी बड़ा भैंकर है मोडल करनाट का में कॉंग्रेस सरकार ने ओबी सी कोटे में जो 27 परसंट आरक्षण है वो मुसल्मानों को देने के लिए उन्होंने क्या किया रातो रात एक कागज पर थपा मार करके सभी मुसल्मानों को ओबी सी बना दिया रातो रात और इसके काण वो ओबी सी का जो कोटा सा उसके हकदार बन गए और जो OBC को मिलता था वो पूरा का पूरा उन्होंने लूट लिया भाईयो अब ये फॉर्मूला ये पूरे देश में लागू करना चाहते हैं आप करने देंगे क्या? करने देंगे क्या? 2012 में इंडी गड़बंदन की सरकार ने ये कोशिश की थी तब ये सफर नहीं हो पाये थे इसलिए अब कॉंग्रेस सम्विधान बदल कर दलीत पिछ़़ों का आरक्षण धर्म के नाम पर बांटना चाहती है OBC के आरक्षण पर ये डाका क्या कभी कोई बरदास कर सकता है क्या? आप बरदास कर सकते हैं क्या? आप स्विकार कर सकते हैं क्या? जिन लोगोंने करना तका में पीछ़़ों का आरक्षण छीना है उन्हें देश में एक इच भी सफलता नहीं मिलनी चाहिए आउसर नहीं मिलना चाहिए साथियों कॉंग्रेस और इंडिये गाड़ी का एक ही एजेंडा है सरकार बनाओ, नोट कमाओ लेकिन हमने इन दस वर्षों में समस्याओं के स्थाही समाधान के लिए काम किया एंडिये ने विवाओं और महिलाओं को केंदर में रख कर काम किया एंडिये ने आत्मनिर पर भारत अभ्यान चलाया ताकि देश पर उद्योग बढ़े एंडिये ने स्टार्ट अप इंडिया अभ्यान सुरू किया ताकि वहाओं को ज़्यादा आउसर मिले आज स्टार्ट अप्स के मामले में भारत दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा देश है आज दुनिया में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा मुबाइल फोन बनाने वाला भारत है यानि जिस विवा को कॉंग्रेस ने नोकरी और रोजगार के लिए तरसा दिया था भारत का वो विवा अब दुनिया की अर्थे ववस्ता को दिशा दे रहा है अगले कारकाल में भाजपा एंडिये युवाओं को और ज़्यादा आफसर देने के लिए प्रतिबत है इसलिए भाजपा ने गोशना की है कि मुद्रा योजना के तहट अब दस लाग के बजाए बिस लाग रुपे का लोन दिया जाएगा बीना गारंटी दिया जाएगा अगले पांच साल में हमारी सरकार इंट्रा सेक्टर पर रिकॉर्ड निवेश करेंगे इससे भीवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बनेगे साथियों विकास में महिलाओं के भागेदारी विक्सित हो और विक्सित भारत की एक गारंटी है इसलिए महिलाओं के लिए अवसर उनके स्वरक्षा ये मोदी की गारंटी है पहले जिन सेक्टर में महिलाओं के काम करने के पाबंदी थी मोदी ने इस पाबंदी को खत्म कर दिया हमारी सरकार ने रोजगार मेलों के जिरिये सरकारी नौकरी में अलाकों बर्तियां किये इससे सरकारी नौकरी में महलाओं की भाईदारी बड़ी है महारास्तर में यहां कॉलापूर में सहकारी समित्यों में महलाओं की बहुत बड़ी भूमिका है हमारी सरकार ने पहली बार अलग सहरकारी मंत्रा नहीं बनाया हमने महिलाओं का आरते गुरु से मजबूत बना रेक लिए सेल्फ एल्फ गुरुप का एक बड़ा अंदोलन खड़ा किया इसी का नतीजा है कि पिछले दस साल में दस करोड महिलाए सेल्फ एल्फ गुरुप से जुड़ी है यहां माराष्ट में भी इसले दस वर्सों में सेल्फ एल्फ गुरुप से जुड़ी महिलाओं को हजारो करोड रुपी की मदद दी गई है अब हमारी सरकार सेल्फेल्फ ग्रूप की तीन करोड महलाओं को तीन करोड महलाओं को लखपती दीदी बनाने का संकल पले के काम कर रही है साथियों आज यही नारी शक्ति जब मोदी का सुरक्षा कवचर बन कर खड़ी है तो कॉंग्रेस वालों की ज़रा थकलिफ ज़ादाई बढ़ जाती है और आप भूलिये का नहीं विरांगना तारावाई के देश में कॉंग्रेस के उराज शक्ति का मिनास करने की बाते करते हैं साथियों कोडापूर विकास और विरासत के संभावना उसे बराक्षेत्र है लेकिन इंडिय अगाडी के सरकारों ने इस शेत्र की इतनी उपेश्चा की आज केंदर की इंडिये सरकार और मुक्यमंतर एकनास इंदेजी देवंदर फड़नवीज और भाई अजीत पवार की सरकार कोलापूर के विकास के लिए दिन रात काम कर रहे है मुंबई बैंगलूरू हाइवे के विस्तार का काम तेजी से चल रहा है सक्तिफिट एक्सपरेज वे के जरिये माराशत का एक बड़ा हिस्ता आदुनी कनेक्टिविटी से जूड़ने जा रहा है हमने कोलापूर और खेत्र के नई ट्रेने दी है और बविश्वे हाँ बंदे भारत ट्रेने भी चलेगी हमने कोलापूर वैपवड़ी रेल लेवे लाइन को मंजूरी दी है जिससे कौकन खेत्र की कनेक्टिविटी और बड़ेगी कोलापुर एयरपोर्ट के रुकारपुर का सोभाग भी मुझे ही मिला है भाई और बहनों इस खेत्र में अंबा भाई शक्ति पीड का आशिरवाद प्राप्त है आने वाले समय में अच्छी सडकों और सुवीधाओं के कारण लाखो भक्त अंबा भाई के दर्शन करने यहां उद्योग व्यापार और परेटर से जुड़े अवसर पैदा होगे आँ मुझे बताईए मोटा कमिशन न मिलने तक फाईलों को दबा कर बैठने वाले लोग याकुब मैनन की कबर को सवार दे वाले लोग उनसे आप कोलापुर का महराष्ट का भाग के बदलने की उ लोग महराष्ट को आगे लिए कर जा सकते हैं क्या साथियों साथ मैं को महराष्ट और देश का भविश्च्ट ताय करने के लिए एक बड़ा आउसर आ रहा है मेरा आप सबसे अनुरोध है कि कोलापुर से एंडिय के उमिजवार बैसंजय मानलिक जी और हाथ कणंगले से दैरेशिल माने जी इनके पक्ष्वें भारी संख्या में मतदान करके मोदी के हाथ मजबूत कीजिए आप इनको जो वोड दिने वाले हैं ना वो वोड सीधा सीधा मोदी को जाने वाला है लेकिन गर्मी बहुत है कहीं कहीं शादिया भी है फिर में मतदान ज्यादा होगा ना आप गर गर जाएंगे मतदाताओं को जगाएंगे आप पोलिंग जितेंगे मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तुड़ेंगे पका अचा मेरा एक काम करेंगे ये मेरा पर्सनल काम है करेंगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करेंगे करेंगे मेरा एक काम करना मेरा एक काम करना यहां से जाने के बाद आसपास परोस में गाओं में मोहले में जिन जिन लोगों को मिलना हो जाए नहीं होता है तो जाकर के मिलिये मेरी तरफ से मिलिये और हर एक को कहना कि अपने मोदी जी को लापुर आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है घर गर मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे आप जब हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे न तो हर घर के लोग मुझे आशिरवाद देंगे और हर परिवार तो जब मुझे आशिरवाद मिलेगा तो मेरी उर्जा अने गुना बढ़ जाएगी और वो उर्जा आपके लिए काम आएगी क्योंकि आपका सपना यही मेरा संकल्प है मेरा पल-पल आपके नाम है मेरा पल-पल देश के नाम है और इसलिए भाईयो मैंनो मैं प्रण लेकर के चला हूँ 24 by 7 for 2047 यह प्रण लेकर के निकला हूँ आपके लिए निकला हूँ और इसलिए मुझे पल-पल आपके आशिरवाद के जरूत है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद अधुनिक आत्मा निर्भर भारत के कणखर नेत्रुत्वर जिनका एक एक कदम हमारे मन में आशा की नई किरन लाया है जिनका हर एक शब्द विकास विजय की संकलपना को सातार करने वाला है अधर ये प्रधार मंत्री जीर का मैं आभार वेक्त करते हुए इस कारेकरम के आभार पदर्शन के लिए अमत्रित करती हूँ भारत ये जरता पर्टी के जिल्ला देक्ष सर्मानी श्री विजय जीर जाधा उजी को सर्मानी श्री प्रधार मंत्री आप सब से मिलने आये हैं फिर से एक बार कहेंगे फिर से एक बार अब की बार जै श्री राम भारत मता की भारत मता की और मैं अभार पदर्शन के लिए आमंत्रित करती हूँ भारत ये जनता पड़ी के जिल्ला अध्यक्ष विजय जी जाध हो इनको जाद हूँ मता अभार पड़ी जाध हो इनको ऑच की जाध हूँ चार पूम साथ्टन के जाध हो इनको